हेलो एवरिवन वल्कम बेक टो येर आन चैनल साइन्टिया आई होब तुसी सारे ठीक होंगे एंट तो अडी जो प्रिप्रेशन है कॉंपिटिटिव एक्जाम दी ओ अठी चाल रही है अज आपा जो चैप्टर स्टार्ट किता से मैटल्स एंड नॉन मैटल उसनों कॉंटिन अज अपने नॉन मैटल दिया है कैमिकल प्रॉपरटी तो स्टार्ट करने क्योंकि फिजिकल प्रॉपरटी आपकार चुक या ठेक है जी अगर चैनल ते नियू हो तर चैनल हो सब्सक्राइब कर लीओ बेल आइकन प्रेस कर लीओ so that time to time तो अनो सारी information मिल दी रवे please subscribe करो and share भी करो अपने friends से ना जो भी competitive exam दी preparation कर रहे है हाँ जी start कर दे chemical property of non-metal chemical properties of non-metal last time अपना कुछ ना चीज़ां दी गाल किती सी metals दी किस्ट किनने electron हुंदे है की system है तो सब तो पहला अगर मैं first दी गाल कराँ जेरे non-metals हुंदे ने generally, normally गाल किती जावे तो इनना दी आउटर मोस्ट शेल दे विच आउटर मोस्ट शेल दे विच 5, 6, या 7 electron present हुंदे है जेवे अपना metals दे विच किनने सी 1, 2, 3, एवे non-metal दे विच किनने हुंदे 5, 6, या 7 electrons जेवे अगर आपना गल करिये chlorine दी atomic number 17 तक किनने हुए 2, 8, 7 configuration तक किनने आगे 7 electron, clear sulfur दी गल किती जावे 16 configuration लिखो 2, 8, 6 तक किनने आगे 6 आगे, clear मतलब आउटर मोस्ट शेल दे विच किनने इलेक्टरोन आगे 6 तक किनने होंगे 5, 6, 7 तक ओकी होगा non-metal यह जेनरल ही काल किती गया आवे नहीं कि हमेशा ही applicable है mostly जादातर कोई exception इककदी होगी अगर होई जादातर यही बंद है जी, clear second गाल करिए एक ही हुद्ध है electron नो gain कर दे electron नो gain कर दे electron gainer है जी मैं दस्थे ऐसी metals की हुद्ध है electron donor जो अपने को non-metals है ओ electron नो gain कर दिया नहीं जी मैं दस्थे है क्लोरीन अटॉमिक नंबर के नहीं 2, 8, 7 अपना शेल कम्प्लीट कर दे लेगी stable हों दे लेगी one electron नहीं जरूरत है ओगी कर दोगा gain कर दोगा किस तो sodium तो तक क्लोरीन की हो गया एक electron gainer जो कि एक non-metals clear हुन देखो जो भी electron gain कर दे नहीं उनना ते की हैंदे negative charge हां जी clear ता ए यूजली की हुन देने anine हुन दे non-metals की हुन देने anine हुन दे anine की हुन दे n तो याद रखने जिनना ते की आ जुगा negative charge आ जुगा means ए हे की हुन दे है फोर्थ भी लिख सो दो या विच्चे लिख सकता हूँ electro negative element clear अगर फिफ्थ काल कर लो चाहे फोर्थ मतब प्रोपर्टी दी अगर electromagnet लग करना है फोर्थ काल लो चलो विच्चे consider काल लेने हुन कुछ आपपा किया है reactions दी भी गाल करांगे properties दी भी गाल करांगे जदो non-metal oxygen दे नल रेक्ट कर दे है non-metals दी रेक्शन किस दे नल oxygen दे नल तब जदो भी non-metal oxygen दे नल रेक्ट कर दे है की formation हुन दी है oxides दी non-metallic oxide deformation हुन दी जदो जदो carbon जदो oxygen दे नाल react कर दे तब अपने को किस दी production हुन दी है carbon dioxide दी नाल किस दी production हुन दी है heat दी clear अगर carbon अपर मतलब एता समझ आगया येता हुन जी reaction है अगर carbon अपर अमाउंट ओथ ओक्सीजन या air ज़ बरंड नहीं कर दी ता अपने कोल carbon mono oxide formation होगी मैं सारा कुछ नारी दास्तिया ता अपने कोल की बनुगा कार्बन मोनो उक्साइड बनुगा कदो जदो अपने प्रोपर अमाउंट दे विच एर प्रोवाइड नहीं किती insufficient supply of air फिर अपने कोल की फॉर्मेशन होएगी कार्बन मोनो उक्साइड दी तो sulfur दी reaction करवा सकते हों ठीक है किसे दी भी करवा सकते हों mainly non metallic oxide दी की होएगी formation होएगी non metallic oxide जादा तर अगर अपने गल करिये fifth property नाली दिख लो जाए जो non metallic oxide हों दे है non metallic oxide यह acidic nature दे विच हुन दे है clear means blue litmus to red दे विच convert हो जाएगी अगर आप लिटमस पेपर टेस्ट किता जावे जिमें carbon dioxide दी reaction में water दे नाल करवाननी है तो अपने कोल फॉर्मेशन हो जाएगी carbonic acid the H2CO3 clear जिमें अपना sulfur dioxide दी जिमें water दे नाल reaction करवाऊंगी तब पहला की बन जगा sulfurous acid then इस तो ही अगर अपना sulfur trioxide लवाँगे उस दी water दे नाल reaction करवाँगे फिर अपने कोल की बन जगा sulfuric acid clear जो अपना में लिकी है यूज कर दें तर इत्थो question आप ही बन सकते है कि किस nature देंदे acidic nature देंदे clear next अगर गल करती जावे reaction दी fifth I think so reaction non metal दी किस दे नाल chlorine दे नाल किस दे नाल chlorine दे नाल mainly जदो chlorine दे नाल reaction हो दिया ता की formation हो दिया किस दी chloride दी non metal chloride बन जन दे जिमें hydrogen hydrogen chloride देगा phosphorus phosphorus tricolride दोगा जिमें phosphorus reaction P4 phosphorus 6 अपने chlorine दे की बन के अपने को phosphorus tricolride ठीक है phosphorus phosphorus tricloride next अगर गाल किती जवे non metals दी hydrogen दे नाल reaction non metals दी hydrogen दे नाल reaction share कारके किया electrons bond बन दे है उनना अपना कोवलेंट बन बनाने है ता non metals जदो hydrogen रेक्ट कर दे था की केड़े bond बना दे है covalent bond question बन सकते ता कोवलेंट हाइड्राइड बन होगा जी मैं hydrogen दी मैं sulfur देना रेक्शन करवाई ता hydrogen sulfide बन गया ठीक है nitrogen दी अगर मैं hydrogen रेक्शन करवाई balance करें नाना की बन जुगा ammonis बन जुगा NH3 clear non metal इक कित मैं लिख दियां color change कर लिए non metal water देना रेक्ट नहीं कर दे की evolve करण देली hydrogen evolve करण देली water देना रेक्ट नहीं कर दे ना ही non metal ना ही जो non metals ने dilute acid नाल भी रेक्ट नहीं कर दे मैं metals रेक्ट करवाई है dilute acid वाला clear I hope तो नहीं चीज़ां clear हो चुकी है next अगर मैं कल किती जवे metal ते non metal दी reactions reaction of metals and non metal बहुत बहुत सारी यां जिरिया metals ने और की फॉर्म कर दिया ने ionic bond ठीक है कदों जदो ओक इस देना react कर देने non metal देना ता इनना अपा जड़े ionic bond formation कर देने जदो metal दे non metal react कर देने ता इनना अपा की क्या दिन्या ionic compound पाउंट clear हुन ions की हुंदे अपनों पता है ions की हुंदे positive या negative charge वाले जड़े atoms हुंदे इनना नों अपा की क्या दिन्या ions क्या दिन्या ions बंदे की में gain या lose जदों अपा की कर दिया electron loss of electron और gain of electron ता अपने कोल किस दी formation हुंदी है ions दी atoms जड़े ions हो बंदे ने ओ ज्यादा तर electronic configuration हुंदी है किस दे near noble gases दे near उस दे according electron gain या lose हुंदी है clear समझ आ रहे हैं समझ आ रहे हैं मैं बिल्कुल स्लोव स्लोव करा रहे हैं जी में positive आइन पोजिटीव आइन कदो फॉर्म होगे जदो loss of electron होंगे by an atom किसे भी atom दे स्लोव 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 magnesium होनों magnesium दी गल किती जावे atomic number किनना हुंद है 12 configuration लिखी जावे तर two electron lose करूगा दो जादा ने हो देकोल किया जो magnesium ते two positive charge आज़ुगा प्लस किनने electron lose किती है two electron lose होगे यह नू कहने है positive आइन next काल करांगे negative आइन दी negative आइन कदो बंद है जदो gain of electron होगे जी में कलोरीन दी मैं तो अंदस्ती सी क्यों sodium chloride किता बंद है जदो sodium तो chlorine कि electron gain कर लेंद है ता chlorine दी formation कि में अदी है sorry chlorine ते negative आइन का दो आदवा जदो chlorine इक electron gain कर लेंद है ता इस ती की यह ज़ंद है negative charge आज़ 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 ए इस written के नाल तो सी नेगिटिव आइन विकार सकते हूं ता आइनिक बोंड त्यान ने हुन फे ज़तो नो एही समझ आ गया देखो सोडियम को राइड वाला था अपने मेली कारी लिखता ता हुन अपना होर कोई एक्जाम्पना कर दिया आइनिक बोंड ता आइनिक बोंड अपना दस्या ज़ो ट्रांस्फर होंगी एलेक्ट्रों फों मेटल तो नोनमेटल तो जीरे विच्छ मेटल ते पॉजिटिव चार्ज आ ज़न्द है तो नोनमेटल ते नेगटिव चार्ज आ ज़न्द है ता एहे की कर दिया है डोनेट कर रहेने एक गेन कर रहेने नोनमेटल छीक है तहां इनना देविच जी आईनिक की बन जन्द है बोंड बन जन्द है ते कंपाउंड की हो जन्द है जेड़ा बंदेन ना दोनना तो न्यूट्रल क्लियर क्योंकि एक्वल पॉजटिव ते नेगटिव चार्ज है एक्जाम्पल पोटाशियम कोल्राइड एनने सी रेल भी है बहुत यह आपकार चुके पिछली क्लास है विच पोटाशियम कोल्राइड नो समझ दें पोटाशियम अटॉमिक नंबर 19 कॉन्फिग डाय मायै कोली क्लोरी कंना हों दें अपने को सैवन्टिम टू एच्वن सेवन्टिम ठी कोन्फिग्रेशन सौवाद राइच warto सक्वेशले में मिक्ट जाएज आपकारम कहीं उर्ट यहार आपनले हृमने पते ड्न और क्या प्र टादिट तक है नमें हम आपकार यह क्या एल होगी वेट सो सॉरी टू एट एट वन मैं भी सूचा नाइन हाजी ता एक ही अगया हुन अपने कोल पते वन है पोटाशियम की करूगा अपना इक एलेक्ट्रोन में क्या सी मैटल्स दे विच जेडी कॉन्फिग्रेशन दे लास्ट वन तो त्री इनना कुंद है क्लोरीं दे के मिच नेसं reference ही अपना झाल की पाश आजया है नेकुंद है प्हुंद से अलोग जो टो कार दोगा मतल्ट दे दूगा लूस कर तो और कलोरीं नो दे दोगा कलोरीं की करूगा गेन कार दोगा तब पौटाशियम तो पॉजटीव चार्ज द्ञ कलोरीन ते नेगेटिफ ए आपस दे विच आयोनिक बॉंड बना के की बना देंगे पोटाशियम कॉल्राइट से मेला ली एनने सी एल सी ता इते सो सोरी क्योंकि अपनों मैं कॉन्फिग्रेशन इद्धा ही लिगी हुंदा ता देखो नाहीं नहीं है टोटल बट कॉन्फिग्रेशन हमेशा 2888 इद्धा हुं भी है ठीक है ता उस तरीक के नल करने है उस देली सॉरी हाँ जी नेक्स्ट गल करदें आप अगले टॉपिक दी प्रोपर्टीज भी आईनिक कमपाउंड देखो अगर मैं गल कित्टी जावे सैंक सॉलिड हुं फर्स्ट कीयां आईनिक कमपाउंड की हुं देने सॉलीड हुं क्योंकि अगर गल कित्टी जावे इनना दे विच की महा है बोध ज्यादा फोर्स ओफ अट्रेक्शन प्रेजेंघर ळेंगर 튀 बनान देने हैं ठीक है जी इस तो अलावा गल किती जावे आइनी कंपाउंड जा हाई मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट हुंद है कीदे करके फोर्स ओफ अट्रेक्शन दी वज़ा दे नाली ठीक है थर्ड काल किती जावे ए इसली किये है डिजॉल्व हो जान देने जैनरली डिजॉल्व हो जान देने किस दे विच वाटर दे विच लियो ए इनसोलूबल होंदे है और्गैनिक सोल्वेंट दे विच जिमे की कैरोसीन, पेट्रोल उस दे विच ठीक है फोर्थ कल करांगे जड़े आईनी कमपाउंड होंदे ने ए कंडक्ट नहीं कर दे इलेक्रिसिटी डू नोट कंडक्ट पिछ, इलेक्रिसिटी के स्टेट दे विच, सॉलिर्ड डे विच, फिफ्थ, आनी कमपाउंड वोटर दे विच मैं सॉलिर्ड लिख है एदा मतलब एहए ए कि वोटर दे विच ए इलेक्रिसिटी गंडक्ट कर देने ठीक है तुस्क तुसी water आवेत करके आ जो मैं बहुने दसे नहीं ठीक है एह तुसी त्यांदे विच रखने ठीक है डिजोल्फ हो जान देने वोटर जला jonna अलाण स्टेल तो इलैक्ट्रोन्ज फ्री हो जान देने innocै्ट्रोन फ्री हो गएदा मतब इलेक्रिसिटी की होगी कंड़क्ट करवानगे क्लियर होई यह चीज तो I hope समझ आई है next अगर आप अगालग इत्ती जावे calcination and roasting यह दा में difference करवाऊंगे कि roasting की उंदिया calcination की उंदिया important है ठीक है roasting calcination देखो roasting दिकाल करिये जदो अपा की यह sulfide ore नो heat कर दिया in the presence of air excess air in presence of excess air उसनों आपा की क्या दिनने रोस्टी जीरे करके उग किस्च कनवर्ट हो जाने ने sulfide और oxide दे विच ठीक है उनों आपा बोल दे रोस्टी calcination दा मतलब हुंदे है जदो हीटिंग कर दे है कार्बोनीट और दी एदे विच्च की है लिमिटेड अक्सेस की है अब मतलब जादा नहीं देता है लिमिटेड अक्सेस अपने एयर पर वाइड दे लिमिटेड सप्लाई दिती है लिमिटेड सप्लाई ओफ एयर ज अगर आपा इनना नों हीट कर देया इना एवाइकिस्ट कंवर्ट हो जानदे न ऑक्साइड इस अप्प नों बोल दै केलोसिनेश रड़के जावे एक्जाम्पल पहला रोस्टिंदि देख लो जिन्क इल्फाइड नहों मैं oxygen अक्सेस एर्च किया सी oxygen लेलो ता की बनुगा heat किता तो आगे अपने को zinc oxide नाल किया गया sulfur dioxide clear अगर मैं roasting दी काल होगी calcination दी काल किती जावे zinc carbonate solid state चाहे इन्हों heat किता जावे ता की बनुगा zinc oxide plus carbon dioxide clear बननगे oxygen ते तो की की clear होया कि calcination जेडी हुंदी है ओकिंगे carbonate ओर दी जेडी अपना रोस्चिंग कर दिया इस ते शल्फाइड ओर प्रेसेंट हुंदे calcination हुंदी है जेडी मदब जेडी आवा लिया example अपा absence of oxygen चुकिती है इस दे विच की oxygen प्रेसेंट है clear इदे विच की है carbon dioxide gas release हो रही है nal metal oxide बन रहे है इस दे विचे sulfur dioxide obtained हो रहे है ठीक है नal metal oxide तब बनी रहे है आँ दोनने लग लगनी न तब इत तो कोश्चन बन सकते है ठीक है जी I hope तो अनू यह चीज clear होगी यह दोन्नों important है calcination and roasting इनना ते कोश्चन आ जानदा हुंदे इस लिए मैं तो अनू करवा था क्योंकि मैं ओई चीज करवा रही है जिस दे बेस सिस्थे मैं लगता है कोश्चन बन सकते है नेक्स आप अपकाल करांगे resting of iron यह को reason भी बोल सकते है इस topic नू खुड़ना roasting of iron ना मतलब किया है jar लगना पहला में हो दस से हूं तो अनू में दासरियां की roasting की हुंदिया calcination की हुंदिया इस जादा तर ना जिन ना मैं करा रही है इस metal थी extraction दे विच आ जान दे रोस्चिंग वी calcination वी carbonate और sulfide और ठीक है ता कि में कर दिया ओदे चीज़ां जान दे इलेक्ट्र रिफाइनिंग कर दिया ता रस्चिंग ओफ आइरन या को रीजन दी अगर मैं गल किती जावां ता एड़िच की है जो तो metal की है atmospheric air दे ना रेक्ट कर जान दिया ता एक iron दे उपर layer formation हो जान दिया या पकई एक मैटल दे उपर किया layer पर चड़ जान दिया ठीक है जीनों आपा जार लगना कैदने हो खतम होन लग जान दिया ठीक है ता मैटल खतम होन दे प्रोसेस नों कुरीजन बोल जान दे जिस सिरफ iron आगे ता उदा मतलब किया रस्चिंग ओफ iron जार लगना जी में अपने gate होन दिया ग्रील होन दिया फैंसिंग होन दिया जोदो एज़े ते moisture आ जान दिया नमी आ जान दिया जी में सर्दियां चजाल दर ता ए जोदो रेक्ट कर देने ता की बना दिन देने iron oxide बना दिन देने बना देन आपा की कहा दिने या रस जार क्या दिन थीक है इस प्रोसेस नूझ कहा दिनना रश्चिंग ओफ iron इन आ पा बचावी सक दें आए प्रवैंशन दे भी बोट सारी तरीक्यों ह्हार चीज़ दाए ब्लाए एक दै पेंटिंग उस चीज़ नूँ पेंट कर दो तां ग्रीस कारदो, ओयलिंग देदो हना, ग्रीसिंग कारदो, इलेक्ट्रो प्लेटिंग कारदो, अलोइंग कारदो, या ग्यल्विनाइजेशन, ग्यल्विनाइजेशन इक प्रोसेस है, तो आनू पता ही होएगा, प्रोसेस है, प्रोक्टिव की हुँदी है, जिंक दी, कोटिंग कार दिती जांदी है, जिंक धी कोटिंग कार दिती हम है, अ इस देपके स्चिल औरुग मतलब शृतता है, त наст garbage मतलब शृत ना लगे, जार ना लगे, जिते होट, बात वालिया टैप्स हुंदिया ने या सिंक्स लगा लो उन्ना चीच जाते कि इता जंद है एक जिंक दी की चला दिती चंद है लेयर चला दिती चंद है ताकि उन्नों किया जारतों किया बचाया जा सके जार ना लग गन दिती जावे एनू अपक बोल दे गैल्विनाइजेशन एक उचे मैथर्ज ने जिनना दे थू आपकी कार साथ है रस्चिंग तो मैटल नो बचा सकते हैं नेक्स्ट आप गल करांगे हुने मैं दसे आ अलोईंग ता अलोए की हुनद है अलोए अलोए ता मतलब क्या है एक होमोजीनियस मिक्स्टर होमोजीनियस मतलब जीदी सेम ब और में चेए दो जाँ पिदी Elliott sto butogly-yanon metal पाई जानओ उसनोँ अंपा की कहा दिनना आ आलोए कै दिनिया की कहा दिनना आ इंप्रॉटन्ट एंजालह मोर्ण कुछ में तो में तो अन्ने रस्दूंगी वी शब्तों पहला अमल्यम पिछे नाम पका सुनया होना अमल्यम्यम म oppress मेर्कुडी प्रेजन आसे सोडियम नाल किनी अपने सोडियम से नाल ऑन के अपनाल आसे स्टेट गूं आट छंदिंग टेंगढ गजरि एक अपने की अगा फेडा को gather फेरस अलोई केड़े हुंदे हैं जिनना दे बीच आइरन प्रेजेंट हुंदे है जि में मैगनीज स्चील निकल स्चील की की आज अदे देच आइरन जो 98% हुंदी है निकल 2% जिड़ा मैं मैगनीज स्चील बोल रही सी उस दे विच आइरन 86% हुंदी है एंड मैगनीज 13% हुंदी है इनना नो बोल दें आपा फेरस अलोई थर्ड गल कर दें नौन फेरस अलोई नौन फेरस अलोई नेम तो ही क्लियर है जिनना दे विच की है आइरन नहीं हुंदी ओ अलोई जो आइरन कंटेन नहीं कर दे जिनना च आइरन प्रेजेंट नहीं हुंदी जि मैं ब्रोंज इनना दे कोश्चन आए मैं इस शॉर्ट वीडियो भी कर रही हुए आइ थिंक ट्रिक करवाई हुए ब्रोंज इच कोपर 90 परसेंट एंड टिन 10 परसेंट ठीक है ब्रास कोपर 80 परसेंट एंड जिंक 20 परसेंट एक इने नोन फेरस ओक्साइड काफी हुँदिया ने जि में एक जर्मन सिल्वर हो दे विच कोपर जिंक टे निकल प्रेजेंट हुँदिये ठीक है गोल्ड दे गोल्ड प्योर हुँदे जेड़ा चोवी कैरेच वाला हुँदे थोड़ा बहुँद सिल्वर कोपर एड कार देन देने वैसे भी ठीक है ता अलोईज पता होने चाहिए दे ने स्टील दी गाल किती जावे जो स्टील हुदिये एड़ेच 99.9% की हुदे अपने को आइरन एंड अगर गाल किती जावे 0.05 दिनियर या इतफाइव लेलो ताहीं बनुगा एक हुदिये नाल कार्बन प्रेजेंट हुदिये मेगनीशियम दी गाल किती जावे मेगनीशियम दा इस दे विछ 95% अलुमीनियम हुदे 5% की हुदे मेगनीशियम एक उच अलोईज नी ठीक है एट उसे कार लियों और बनुग्ठी मेटल्स नलोई हुदे मेटल्स नालों भी ठीक है एक है को रिजन नी हुदे अ जे ठीक है रोक देका ने को रिजन्हों नू ताहीं मेशियम इशियताना को रिजन नी यह harder हुं देने, सक्त हुं देने, clear, इनना दा, जड़ा melting point हुं दे, ओ, cut हुं दे, melting point low हुं दे, क्योंकि में metal सा high दस्या सी ते, इनना दा की हुं दे, low, I hope तो अनो metal ते, non-metals भी clear हो चुकिया, मतलब समझ आ चुकी है, ठीक है जी, next, I think so, done, हो चुकिया, वैसे तो, done, मैं देख दिया, एक और भी रह गया, और topic भी करा दिने है, थोड़ा मैं दस दिया, और की इंद है, देखो, extraction of ore भी लिख दो, कहने जदो metal, जड़ी अर्थ तो मिल दिया है, मैटल अपनों कि तो मिल दिया है, अर्थ तो मिल दिया, और किस फॉर्म दे बिच मिल दिया, अपने कोल, ore form दिया, which is metal obtained from earth, in the form of ore, किस फॉर्म दे बिच मिल दिया, ore दि, तब मैटल या, ore दे नाम जानना बहुत ज़रूरी ने, जिमें, aluminium दि, अगर मैं ore दी गल करां केड़ी, उन दिया, उन दिया, बाक साइट, second, mercury दि, sinavar, नीम वी, यह वी आसादे लिख्यों है, ठीक है, iron दी, hematite, यह magnetite, zinc दी, zinc blend, calumine, clear, एक उछ अलोएज ने, यह तो उन्हों पता होनिया चाहिए दियाने, क्योंकि questions बन जन्दे है, I hope तो नो, metals and non metal topic clear हो जुके है, हाँ जी, अगर न, कोई भी तो न लगद है, कि अपना topic missing है, कोई topic रहा गया तो उसे मैंनो, comment section देवीच दस्या करो, फिर ओ topic मैं तो नो, next class देवीच यह, shots बना के, complete करवा दूँगी, तो ओधी tension नहीं लाएने, बस मैं अन्दाज दी है, अगर कोई topic मेरे वल्लो रह गया होवे हाँ, एक series ज़रूर देख लिए हूँ, metal, non metal देख सीरीज बनी हों दियाने, कि केड़ा highly reactive है, केड़ा का attractive है, ओ ज़रूर देख लिए हूँ, क्योंकि उसदे basis ते भी question बन देख लिए है, reactivity series देख लिए हूँ, ठीक है, reactivity series देख लिए हूँ, जो topic नहीं हुए, अधर लिए मैंनो comment देवीच दास दिया हूँ, मैं तो नो reactivity series करवाई दिन्या, wait करो, reactivity series देख लिए, पोटाशियम, सोडियम, केल्शियम, मेगनीशियम, अलुमीनियम, जिंक, आईरन, लेड, थोड़ा है टाइट लिए लिए हूँ, कॉपर, मर्क्यूरी, सिल्वर गोल्ड, पीट, दुबारा, पोटाशियम, सोडियम, केल्शियम, मेगनीशियम, अलुमीनियम, जिंक, आईरन, लेड, कॉपर, मर्क्यूरी, सिल्वर, गोल्ड, हूँ ठीक है, यह अपने कोल reactivity series हुन दिया, हरेक दा अपना भी हुन दे, इसनों याद करन दा, सब तो reactive अपने कोल की हुन दे, पोटाशियम, most reactive, क्लियर, गोल्ड अपने कोल की हुन दे, least reactive, ठीक है, ता इस तरिके नल सीरीज रंदी है, अपने को, क्लियर, पोटाशियम दे, सोडियम, ए मोस्ट रेक्टिव ने, हुन एक चीज़ हो, देखो, जे, आइरन दी में, जिंक सलफेट ना reaction पोसीबल नहीं हैगी, क्योंकि आइरन की यह less reactive है, किस तो, जिंक तो, एक इत्थो पता लगदे, सीरीज तो, आज जो मैं सीरीज करवाई है, इत्थो पता लगदे ना, आइरन का reactive है, जिंक तो, displacement reaction नहीं होगी, आइरन less reactive है, जिंक तो, तक किस तरीके ना, सीरीज जिंक सब तो, जदा रेक्टिव है, देन की यह, आइरन, देन, कोपर, इस तरीके ना रहे, क्योंकि नीचे नहीं आदे वे लीस्ट है, तो, एत्या आन दे वीच रखने, एस दे थ्रू तुसी कोश्चन कर सकते हैं, एर एक्टिवीटी सीरीज तो, पता होनी चाहिए, ठीक है, आई होप होन तो, सारा कुछ कम्प्लीट हो चुक्या, फिर भी कुछ रहागे तो, मैंने कोमेंट सेक्शन दे विच दास दी हूँ, आप और टॉपिक करवाद आँगे, ठीक है, कमेंट दे विच इतना भी दसने वीडियो की में लगी तो, उनों अच्छी लगी, ता लाइक भी जरूर करना है, शेयर भी जरूर करना है, अपने फ्रेंज देना, टेलीग्राम ग्रूप नो जो आइन कर लियों, जो भी जो भी हज तक नो जो आइन किता जिनना ने भी, स्क्रिप्शन बोक से विच लिंक देता होया, मैंने थैंक यू सो मच की वाचिंग, थैंक यू